आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप कोई भी फाइल्स, फोटो, टेक्स्ट अगर आप अपने virtualbox से, वर्चुअल मशीन से आप अपने host मशीन में शेयर करना चाहते हो या फिर अपने host मशीन से virtualbox में शेयर करना चाहते हो, तो यहाँ पर आप दोनों में शेयर कर सकते हो। किस तरह से करना है, अगर यहाँ पर अभी देख सकते हो मैंने अपना virtualbox ओपन कर लिया है और यहाँ से अगर मैं यहाँ पर अभी एक इमेज फाइल पड़ी है, अगर मैं इसको शेयर करूँगा तो यहाँ पर देख सकते हो ये शेयर नहीं हो रहा है। अभी देख सकते हो शेयर नहीं हुआ। और यहाँ पर अगर मैं इसको भी शेयर करने की कोशिश करूँगा तो यहाँ पर ये भी नहीं शेयर हुआ। यानी कि अभी ना तो मैं virtualbox से अपने host मशीन यानी कि अपने कंप्यूटर में शेयर कर सकता हूँ, ना कि virtualbox में, दोनों में एक दूसरे में मैं शेयर नहीं कर पा रहा हूँ। तो आपको इसको कैसे शेयर कर सकते हैं, क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है बहुत सारी इमेजेस होती है जो कि हमारे windows में पड़ी होती है, host मशीन में पड़ी होती है, तो हम उसको virtualbox में रखना चाहते हैं। एप्लीकेशन हो गया, फोटोज हो गया, या फिर कुछ टेक्स्ट हो गया, आप उसको उसमें रखना चाहते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर टैग्स रखा हूँ, इसको मैं शेयर कर रहा हूँ तो मैं शेयर ही नहीं कर पा रहा हूँ, यानी कि इसमें रख ही नहीं पा रहा हूँ, ड्रैग ही नहीं हो रहा है। तो आप इसको कैसे कर सकते हैं? इसको करने के लिए सिंपल से आपको अपने virtualbox में एक सेटिंग को इनेबल करना पड़ेगा। अगर वो सेटिंग इनेबल है तो आप इजीली कर पाएंगे, अगर नहीं इनेबल है तो आप इसको इनेबल कर सकते हैं। आप उबंटू, अगर उबंटू यूज करते हो या फिर kali linux यूज करते हो, इन सभी में आप कर सकते हो आराम से। तो यहाँ पर मैं सिंपल से ओपन कर चुका हूँ अपना virtualbox. तो यहाँ पर मैं मशीन पर जाऊँगा, मशीन पर जाने के बाद यहाँ पर सेटिंग में क्लिक कर दूंगा। सेटिंग पर जैसे क्लिक करूँगा, यहाँ पर जनरल में आपको एडवांस में चला जाना। एडवांस में जैसे जाओगे यहाँ पर आपको दिखेगा शेयर क्लिप बोर्ड, और यहाँ पर आपको इसको बाय डायरेक्शन कर देना है और ड्रैग इन ड्रॉप को भी बाय डायरेक्शन कर देना है। इससे होगा क्या, बाय डायरेक्शन यानी कि हम दोनों तरफ से एक दूसरे में शेयर कर सकते हैं। चाहे तो हम host मशीन से अपने virtualbox में करें, ड्रैग या ड्रॉप करें, या फिर अपने वर्चुअल मशीन से अपने host मशीन में करें। एंड then यहाँ पर मैं ओके पर क्लिक कर दूंगा। अब गाइस यहाँ पर जो अभी इमेज शेयर नहीं हो रही थी, यहाँ पर सिंपली मैं क्लिक करूंगा और यहाँ से मैंने शेयर कर लिया इजीली। और इस इमेज को भी मैं यहाँ से शेयर कर सकता हूँ। अगर मैं इसको चाहूँ तो यहाँ से भी कॉपी करके यहाँ पर रख सकता हूँ। यहाँ पर अगर मैं replace this file in the destination पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पर रिप्लेस भी हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं इसको कट कर देता हूँ। तो यहाँ पर देख सकते हैं ईजिली वर्क करने लगेगा। सिंपल से एक छोटी सी सेटिंग करनी पड़ती है। अगर आप इंस्टॉलेशन के समय ही ये सेटिंग कर लेते हो तो यहाँ पर ये प्रॉब्लम आती ही नहीं। अगर बाई चांस गलती से डिसेबल होता है तो उसको इनेबल कर लीजिएगा। तो I hope friend ये वीडियो आपको पसंद आएगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, कमेंट करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा।